क्यों धरो यथा तेरी नमस्ये पुरुशंत्वाध्यम कुंता जी क्या कर गया है रभु नमस्का बंदन तरिया क्या कुंता जी हाथ जुड़ा अधर का देश्टाकुण कहें चैरे वू तो आपनो बंद्रियो नानो आपना थी आप मने शुकाम नमस्कार करो चुड़ा कुंड जाओ ची तो हूं आपने वंदन करो आप माना थी मोटा चुड़ा कुंता जी कहें चे कहूं कुं आपनो आजे देह संबंध नो जे देह संबंध चे ये संबंध ये ध्यानमा राकी ने आ नमस्कार नभी करी लेग कुं कोने नमस्कार करो चुड़ा इश्वराउं प्रकृते पराउं अलक्षम सर्वभूताना अंतर बही दावस्तितम इश्वरम प्रकृते पराम जो प्रकृती से पर है जे प्रथम पुरुष छे जो अंतर बही रवस्तितम जे सर्वत्र छे ए पराम पुरुष ने हूं नमस्कार करी रही जो कुंता जी ने पेजा ठाक और जीमा एक देह बुद्धी हती हमारो भाई नो छोपरो इर इतनो प्रेम हतु परंतु जारे जोयो के उत्राना गर्वमा भगवाने रक्षा करी त्यारे कुंता जी ने प्रभुनु महात्म ज्यान संजायू क्या कोई साधारण पुरुष अलक्षम जे आपना सुरूप में कोई जानी नशक है श्री महाप्रमुजी बहु संदर अलक्ष शब्दनी व्याख्या करी कि अलक्षम यानी अ यानी गुरु लक्ष यानी जानना जब गुरु कृपा हो तभी जीव भगवान के सुरूप को जान सकता है एसे अलक्षम बीजी व्याख्या करी कि अ यानी इसी कृष्ण लक्ष यानी जानना जारे प्रभुना सुरूप में क्यारे कोई जीव जानी शके जारे प्रभुनी इच्छा होए जारे ए जीव प्रभुने जानी शके तो अलक्षम सर्वभूतानाम अंतर बहिरवस्तितं जे सर्वत्र छे अंतर बहिरवस्तितं ए प्रथम पुरुष नहूं नमस्कार करूँ छो जो ए सर्वत्र छे व्यापत छे तो तो एने जानमू एने जोवू सहज होहे ना पुंता जी कहेँछे ना, धागवान कोई इंद्रियो नो विशे न थी माया जव निकाथन प्रभू, आपने आ माया बदी जग्याय ऐ फेलाए लीचे, ये अधोक्षेद आपने आ माया बदी जग्याय ऐ फेलाए लीचे अने ए माया ग्रसित जे जीव चे आपना सुरूपने जानी नती शकतो जेम नटो नाट्यो धरो यधा हाँ जेम कोई नट होए नाटतमा नटनु सुरूप जेने धारन करेलू होए ए नटना सुरूपने हरे कोई व्यक्ती जीवे ने ओड़की नती शकतो ए विर्थे प्रभू आपना सुरूपने आपन नटवर चो आपना सुरूपने हरे कोई जीव जानी नती शकतो आपना सुरूपने कोण जानी शके जेना रदेमा आपना माटे भक्ती छे प्रेम चे तथा परमहंसाना मुनेनाम मनात्ना भत्तियोग विधानार्धं कथंपश्ये महिस्त्रिया तथा परमहंसानाम मुनिनाम मलाज्मनाम रगु आप सरवत्र चो व्यापक्षो परंदु बत्ता अपना सुरुप में जानी नकी शकता जेना रदय मां आपना माटे निश्काम और हेतु की भक्ती छे आप तो एनेज दर्शना होई धनिवार गणानेवा प्रश्न थता होई शंशय शंका करता होई कि अपुष्टी मारतमा अलोको भ्रह्म संबंध ले ने पच्छी धाकुर जी सेवा करे ने जगाडवानाना ने भोग धरावाना ने बोढ़ावाना अशू एमा मतलब चे शू एमा मजा आओती है शू आप जान सकता है जे दूर छे प्रभूती माया मा जे फेला अइरों जे आ भाव ने क्या समझवाना इन एम धाय क्या सू सेवा करवानी जगाडवाना ने पोड़ारवाना ने आ दरावानी आ करवाना ने बागा धराव भया मूर्द्रष्टी वाने नहीं जान सकते हैं वो तो कियारे करिक काम कई कंभान में पनरावना जल्दी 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 लill सिनकार तरह ने इसुम्हा थिर्णद्धे मारी जामे आनी जाले पजी शिंगार बड़ाती जे एकलू वेलू करवानू करे एकलू मुडू थाए और आओ बदो आनन ओला दूर जे चे बहिर मुग जे एने हुँ खबर पड़े इतो जे जे सेवा प्रेम भावती करी रहो छे एने खबर पड़े ओकुर्जी वाद पन करे छे बोले पन छे भारेक ने भाषा संजाती नथिया है और ओले मा नाजज़ो कोई फ़ले मा मत आपड़ो आगा आखा अगा आखा जे सिछ वाम अलेज़ो हैं आपना भी जे बोले थे बोले खरे आखो जिवस बोले आ आखो थी तीम्हें चूपत नतिरे तो बहु वातों करे आपार हुत्जा विचारे हुं आठवों महा बद आपने जोई नती शकता, आपने जानी नती शकता, आप तो कोना माटे प्रकट थाओ छो, भक्ति योग विधान आर्थम, जेना रदेम आपना माटे निश्काम भक्ति प्रेम हो छे, आप तो एने जो दर्शन आपो छो, एने पोताना सुरुप्रु दान आपना हमारा बदा पांडो ऊपर किट्ला बदा रूम उपकार छे, किट्नी बधी प्रभु आपनी हमारी पक्रपा छे यथा रुशीकेश खलेन देवकि, कंसे नरुद्दा तचिरम्षु चार्पिता, भिवोचिता हम्च सहाथ न जाविभो, त्वयेव नाथे न मुहुद्दी पद्गणा देवकि, यथा रुशीकेश खलेन देवकि, यथा रुशीकेश खलेन देवकि, यथा रुशीकेश खलेन देवकि, कंसे रुशीकेश खलेन देथा। ना एटली महद प्रुपालों आपे अमारी अमारा बाड़कों उपर करी तो देवकी ने तो कारा ग्रमा केटला मास रहू पड़े उए ना छोक्राओने बाड़कों ने कंचे बहुत प्रूरत आथी मारी नाख्या त्यारे आपे नी रक्षा ना करी परन्तु प्रभू आपे तो हमारी मारा बाड़कों नी पथ पथ उपर प्रभू आपे रक्षा करी क्या सुधी प्रभु हुँ गणा हुए यूतु सभामा वनवासना सभामा विशेला लाड़ो थे वन्य यात्रा समय अलग अउसोर उपर प्रभु आपे हमारी रक्षा करें छे आपनी अमारी उपर केटली क्रिपा छे श्महाप्रभुजी सुगोधरी मां बहु सुंदर शुकाम जो गोपी गीतमा पण गोपी जलो विश जलाप्य यार व्याल राक्षसाद वर्ष मारुताद वैध्युतानलाद रभु आपे कितनी कितनी जगें पे हमारी रक्षा करें छे आचारी की आग्या करें छे के भगवान ना उपकारो नू स्मरण करवाथी जीवना अ आपती माटे उपकारत छे साधाराण जीर कहें के प्रभु कृपा करो कृपा करो अरे तारी उपर जे कृपा थाई चुगी जे एनी उपर तो तू विचार कर जो सौधी बेला आप भगवान आपन जे दुरलब मानों जन्म आपना इश्वर नी कृपा छे ये मानों जन्म हमें हमारे साधनों से नहीं मिला शास्त्र कहे जे के अमुख कर्म करो अमुख यक्यादी करो तो स्वर्गना देवता तमें बनी शको पड़न तू अमुख कर्म करो तो तमें मानों बनो एदी कोई विवस्था ना ते आ मानों जन्म केवल अने केवल इश्वर कृपा एक प कई खारविक धावनाओ आपी विशेश्ष कुर्पा श्री माहप्रभुजी जीवा गुरु आपण अपने मल्याप्लकत है श्री वल्लभनी एटली कुर्पा पुष्टि मार्ग जजमादी दिव्यमारग आपण अपने आपी दिधो अपनी अपनी कुर्ब गो Tribs अपनो सर्वस्व जानी के वाखि सेवा करें कितनी कृपा है अपने सेवा करी शगियों शु सामर्त्य यस्वडा नंदन नंदन प्रंप प्रप्रंप सिक्रिश्न जाधन कोम निजपत अप खोजत वेद हुपार नपायो एसे परप्रमसी कृष्ण शिमाहा प्रभुजी कृपा करी न आपना घर्मा आपने पद्रावी दा पोतानु सर्वस्व आपने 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 कोई आपी आपी ने क्सु आपे, कोई धन आपे, धन आपे, वस्क्र आपे, अलंकार आपे कोई पोतानू सर्वस्वा पीशत है शी महाप्रभु जी ए तो आपणी उपे कृपा करी ने पोतानू सर्वस्वा आपण ने सोपी दिदू कि बस तू वाको अपनो सर्वस्व जानी के सेवा कर ये कितनी महद कृपा है वेश्णवों शी वल्लप की हमपर कि भगवद सेवा नों प्रकार बतारी साधारण जीव कहें कृपा करो प्रपा करो भग कहें चे ब्रभु आपनी केटनी कृपा अच्छे हमारों अनहाद कृपा चे कुंता जी हाथ जोड़ता कहें चे नाथ आपने द्वार का पधार्वों पधारों पर तो एक मारे बिंकी एक वस्तों हूं आपना थी मांगवा नीचा रहा चे पुंता जी प्रभु से कुछ मांग है प्रभु कहें हां कहो प्रभु तो आपको क्या चे ये शू जो ये छे पुंता जी कहें प्रभु वचन आपो मने आप शो ने अरे आपे आज सुदी मारी पात्ते कई मांगियो प्रेम निधारा वही रही छे तोर कहे छे विपदाह संथ नहाशश्वन अत्रतत्र जगत्परो भवतो दर्शनम्याश्या अखो नर्भवतर्श पजटा जटा पहला मने जीवनमा दुख आपी नहाशवनु अन्य विपद्टी प्रव हूं केवल मारा माटे नहीं अभी तु मारा पुत्रो नपड पड़ पघध और विपद्धीं ती भरी तो दुख आपी नहाशवनु थे दुख नी कमी अत्नी केट्लों दुख पांडु राजा स्वर्का रोहन थयू पच्छी इमना पुत्रों नेपण चे अधिकार मुडवाजू यह अधिकार नमड़्या एमनी कुल वधू एमनी वहुनू अपमान थयू अन्याय थोयो इमना पुत्रों साथे वनवासन यात्रा करगी पड़ि ! केटली जग्याय विपत्ति यहना जिवन महावी तो सुख रवए जाओ पर अप्रणों विपत्ति आपता जाओ विपत्ति कुंताइजी मांगेच्छै कुंताजी गहे छे प्रभु विपत्ति मने सुख नथी जोतु गाण के जोईली दू आज सुख आवे छे आप अमने छूडी न जाओ छे अने मैं जोईू छे के जारे जारे दुख आवे विपत्ति आवी आप होताना बद्धा कार्य गौण करीने आप अमारी पासे आवी ज दर्शन आपो छो अने जिए जिव एक और आपना दर्शन करी ले इने पची भावना दर्शन नथी करवा पड़ता एटले प्रभु आपसी विपत्ति मांगो छे सुख के माते शील पड़ो राम रजाइते जाए बलिहारी वा दुख की जो पलपल नाम जपाए पलपल ना कि धन्य छेवी कुंता माता कोण आउँ दुख मांगी शके मगवान पासे जेने अंदर निश्काम भाव प्रेम होए द्रड़ता होई जेनी अंदर विश्वास होई ए प्रब्रह्म कृष्ण पासे दुख नी आचे माते भक्तों नी दृष्टी मां सुख अन्य दुख नी ए प्रब्र मुपन। विपति शूँछे कहा हनु मन्त विपति प्रवु सोई जब तक सुमिरन भजन न होई भथोनी द्रश्टी माँ विपदह विस्म्रणं विष्णू संपदह नारायनस्वर्ति भगवाननु विस्म्रण थैजवू एज सवुथी मोटी विपत्ति छे अने प्रभुना नामनु स्वरुपनु चिंतन स्वरण सदा बने दुर है एज भंतो माटे सवुथी मोटी संपत्ति छे तो प्रभु आज संपत्ति हमने जोई है आप हमने छोड़ीने जाओ छो श्महाप्रभु जे बहुत सुंदर भाव बता जो विपदह कुंता जी कहे छे प्रभु आज आप बदा पद हमने आपी ने जाओ छो ए पद नहीं विपदह आपना चण्नारविंद नु स्थान हमने जोई है आपना चण्नारविंद ना दर्शन ततार है ये विशिष्ट पद हमने जोई है छे प्रभु ना आप जन्मलोचों आप कर्म करो चो तो पन भक्तो ना कल्यान करवा माटे ना मनोरत पूरण करवा माटे अलग-लग समय मा आप अवतारधारन करो चो ये अनुरूप आप लीला पन करो चो मने स्मरण धायरोई वुछे कि जारे हुँ आपने दर्शन करवा माटे जारे ब्रजमा आवी हती ये समय ब्रजमा यश्वदाजी जारे आपने खिजवी दिदा हता मातली पूडी नाथी वांद्रावने खवडावी दिदू इसमय यश्वदाजी ब्हूं क्रोध मावी गानाया ये समय यश्वदाजी आपने बांद्वा माटे आपनी पाच्षण पाच्षण दोडे नाप आप अगड़ा अगराखन नायरे आपनी आखोमा तू पति भइभीत एवा अश्रु धारा बहिरी यती अपना नेत्रनु अं ने भक्तों ने कृतार्द करो चो अब दी आपने लीलात तो छे जारे जारे ए स्वरुपनुहुं चिंतन करो चो मारू मन मोहिक धई जाए कुंता जी कहे चे बस प्रभू एकज मस्त हुँ आपनी मांगो चो एकज विन्ती करूँच आप द्वारका पधारो परन्तु जेम गंगा जीनी अविर्त धारा सागर्मा मड़े चे केटली पन केटला पन आवरनो आवे तो पन एक गंगा जीनी धारा सागर्मा जेने मड़ी जाए चे एम प्रभू अमारा जीवनमा केटला पन कश्ट आवे विपत्तियों आवे परन्तु तो पन मारी बुद्धी सदा प्रभू आपमा लागेली रहे बस प्रभू एज आप कि विपत्तियों मांग्याने ए विपत्ति मां समय मां हमारी बुद्धी पस आपना चेड़नार बिन्नु स्मरण करती रहे केटला पन आवरनों केम ना आवे बड़ सदा अमारी बुद्धी प्रभू आपमा लागेली रहे एज अमारी विंती छे योगेश्वरा खिल गुर नहीं दो धनावान नमस्कार ती प्रारंब करें नमस्तर अंत सम्पुड संपुडाव कुंटाउस जिये कुस yeah नमस्कार ती प्रारं भगपरें नमस्कार एवक कर्तव्य जिवनी पास दोपयोग्यता सामर्तिया खेग भगवानने आपिसे किमासनम ते गरुडासनाय किम भूशित आय कोस्तुब भूशनाय किम दियत आय उनको तुम क्या दे सकते हो गरुड जेमनु आसन होय एना माटे तमे कईू मंदिर सिंगासन सित करावी शको जे कौस्तुब मनी धारण करतु हो एना माटे तमे कया रत्न जटित मालाओ लाई शको जे पोते वाणी ना पती छे एना माटे तमे कई स्तुती करी शको शिमहाप्रभुजी कहे जे केवल और केवल नमस्कार एव करता प्या जीवदी पासे बीचिक योक्यता छेजनी भगव ने आपकी छेज़े नमस्कार आधे हाथ अने क्रिचू अपनू माटे एक ऊट्या शक्ति अने ज्टे बसे नमस्कार एज ब्रहु ने जीवदी ऍयां प्यापीत दोड़े फ्लमेश काज त्यशलियन फ्लीन धे प्रभु कुई इञेहे ने Нीर्मिक Ал आप था। जों हमें युदिश्टिरी-चीय हुति थे डायुत हुए गेने见 शंशहतो क्या युद्ध सत्ता मेडवा माटे मैं आट्टों मोटों युद्ध कर्यों आटला हजारों लोगों मरी गया नर्सम्हार थयो इना करता होला ने आपी दिदू ओद तो आप दू थाद में युद्ध सत्ता माटे ना हतो धर्म संस्ता पनार थाए तो ए संदेह निवारन करवा माटे अने बेश्म जीने जे बचन आपे तो अंतिम समयमा के इने दर्शन आपीशो ये बचन पूर्ण करवा माटे पांडवों ने साथे लईने भगवान सिधा जा पान शैया उपर धिश्म पिता माँ पोर्या छे त्या भगवान पधार्या भगवान पधार्या आग्या करिए कि आप आपना संदेह ने दूर करो कि विश्म जी कहें जे प्रभु पेले अम्मारा संदेर ने आप दूर करो ने के मैं जीवन मां कोई पाप करयो नहीं भ्रमचारी बनी ने रहो तो आच अच अच मांस आभी दीडा क्यम सैन करवे पड़ी प्रभु कहें छे याद करो विश्म जी उली सभा भले आपे पाप करयो नथी पन पाप थता जोयू तो छे ना पाप भले करता करे निप विश्म जी पन जूए छे तो एपन महद अपराद छे तो आ एनू परिणाम जे इना शंशेन निवारन करयो नहावे विश्म जी प्रभु ने कहें छे सदेव देवो भगवान प्रतिक्षताः कले वरम्याव दिदं हिनो म्यहं प्रसन्हासा प्रुन लोचनो लसंद। सदेव देवो भगवान प्रतिक्षताः सदेवो भगवान प्रतिक्षताः डां § जा जय कर त्य हार्टकिक्ष्या प्रतिक्षा करो अग्युक्ष बैर जिएterior प्रतिक्षा करें हो एक्युक्षा करें है मखाम मुझो ध्यान पदश्चतुर भुज सुकाम प्रतिक्षा करवानु कहें जे कि हुँ प्रसन्न हासा आपनु आजे प्रसन्न मखारविंद आजे मखाकरती ए सुन्दर हास्यामर्त जोई ने आपनु मधराकरत आजे सुरुक छे ए जोई ने हुमारा प्राण ने छोड़वा मांग रूचो तो प्रतिक्षा करवानु कि देखे ये प्यास प्रयास प्रार्थना प्रतिक्षा और प्रसाद ये सब प्रेम की सीडियां है प्रारंब क्या थी थाए प्यास भागवद मिलन नी प्यास पच्छी खाली प्यास भी नहीं चले प्रयास भी होना चाहिए प्रयास प्रयास के बाद की स्थिति है प्रार्थना प्रभुनेय देनन्य भावति निवेधन करवू अनि प्रार्थना करया पछे प्रतिक्षा धेर ये बनावी में राखिए हाज जीव प्रतिक्षा तो छुटी जाएचे धेर ये छुटी जाएचे तो प्रतिक्षा करो अन्तिम जारे जीवे प्रतिक्षा ए धेर्यनी कसोटी थी ये विजे प्राप्त करेचे त्यारे इने सु मड़ेचे प्रसाद यानी प्रसंदता प्रसादस्तु प्रसंदता हा तो ये सब प्रेल की सीडिया तो बस हवे प्रभु आप प्रतिक्षा करो उँँ आपना दर्शन करी ने हुँ मारा देहनों त्याक करो और हवे भीश्म जीए खुब सुन्दर स्तुती थी पोतानी मती और पोतानी एकादश इंद्रियो प्रभुने समर्पित करी रहा छे एकादश श्लोको थी स्तुती करी शी महाप्रभु जी भाव बतावे हो के पहलो श्लोक ए आत्मनी वेदननु सुरूप छे बाकी ना नौ श्लोक नवधा भक्ती ना सुरूप छे औने अंतिम श्लोक एमा सर्व समर्पण नो भाव रहे लो छे औने एम पन अंतिम समय मा एकादश इंद्रियो नों समर्पण समर्पित करिया विश्मस्तुति ना दर्शन करते हैं इंतिमति रुप कल्पितावे प्रुष्णा अगवाते साफवत पूंगवे निकुंदी श्रीष्विवण पगते क्वाचे प्रुष्णा अगवाते प्रुष्णा अगवाते प्रुष्णा अगवाते निकुंदी वपुरलक पुणा वृतान नाचं विजय सके रंदिरस्तु मेन भट्या युदि दूरगर जोवि नुप्रविष्वत तचलूलिक श्रम वार्यलं पृतास्ये नमनिशित सरे विभीध्य माना वची विलसत्कव जेस्तु क्रुष्णा आत्मा अब युद्तर स्तुति अन्य गुरुद्य नो आचार्यों इदी आग्या पढ़्टे के स्तायम कालना समेवा भिष्व श्तुति नो पाट्पन करूं ओजुआ पहला श्रिलोक मां सर आत्मनी वेदत नो भाव छे इती मती रुप कल्पिता वित्रुष्णा अवे जो इती इती इतो समाप्ती वाचक छे कोई पण ग्रंधना अंतमा इती शब्दों आवे इती श्रिमत वाचारे विले जितं श्रियम नाश्रक स्थोत्र संपोर्णा इती अंतमा वे परन्थू अईया समाप्ती वाचक छब्दों पहला पिश्मजी हे राकर इती मती रुप कल्पिता वित्रुष्णा धगबती साथमतल अवे जो भूद मेचि इती मती रुप कल्पि अंतिम सवेमा आपना मने दर्शन थही रहाँ चे एटले हवे मारा जन्मनों बद्धा जन्मनों हवे अंत छे एटले इती मती रूप कल्पिता इती थी प्राण लुप मती नुके प्रभु मारीया वित्रष्ण अयुक्न ज मती छे मती प्रभुु आपने असर गुझक करो श्मात प्रभुथी पन समझा अवे ऐसे कर साचू समर पण बुधी द्वाराज जहरे ऐस जिवा माठे सक्संग माठे तो जार्सुदी बुद्धी विशे ने समसे नई कि important कुछ प्रायरिटी सूच जीवन मां तो डिशार्सुदी विशे ने समसे नहीं को समय मल से जिए पर जारे समय जारे खबर और महत्वता खबर पड़ी जशे के सेवानिसू मेहतोताचे edlast शक्संग नीसू मैहतोताचे अपने आप समय निकलेया तो सच्चा समर्पन बुद्धी के माध्यम से ही होता है एटला माते प्रथम श्रोकमा बुद्धिनु समर्पन कर जो प्रभु मार्या बुद्धि आपने प्रभुनु सुरूप केऊचे तमाल वरणम तमालना व्रुख्ष ना जेम आपनु उपण स्वाभाविक श्याम वरण छे तमाल वरणले तमालना व्रुख्ष न नी उपमा आपीने भगवानना सभावनु पण आईया वरणम विश्मजी करे छे के जेम व्रुख्ष परोपकारी छे पुतामा सरवांग दी परोपकारज करे छे इम भगवान प्रभु पण उपकारज करे छे जिवुपा प्रभुना सभावनु वणन करियू सरुपना वणन करियू बिश्म जी कहे चे प्रभु आप तो भक्त वसल छो और मारी प्रतिक्या ने जूर करवा माटे आपे पोता नी प्रतिक्या छोगी दिदी अपनों मान भले डर जाए भक्त को मानन दर से देखे तो भक्तों नी लाज रात्वा वाड़ा एवा गोपी पती सी कृष्ण रासना समय मां भिश्म जी गोपी जनों नूँ पर स्मरण करें चे रासना समय मां जारे प्रभु आप अंतरहित थे गया अन एगोपी जनों जारे आपना स्वरूप मां मग न थया तल्लिन थया कृष्ण कार जारे बनी गई तो एगोपी पती कृष्ण मां हमेशा मारू चित लागे लू रहे रभु हूं एज आपने मिंति कम एकादश श्लुको ना माध्यम थी विश्म जी ये रभु ने तेज भगवान ना स्षि विग्रह मां समावित थाई गयो उत्रायन ना परम पवित्र काल मा भिश्म जी पोताना शरीड नो त्याग करेओ उत्रायन शिमहा प्रभु जी सुन्दर भाव बतावियो कि आ काल नी स्थिती वात न थी कभी उत्रायन ने दक्षिन आयान जे सूरीय जे पंदर-पंदर दिवस होए उत्रायन भगवान नों एक नाम झात लिया अ उत्रायन मा देहे छोड़ियो एटले उत्रायन एटले के भगवाना प्रतिक्षा आप विश्म जी करीर आता त्यी जारे प्रभुना दर्षन धायता ये उत्रायन ना समय मा जीव प्राण नो त्याग करिए ये जीवनी उत्तम गती थाए जाए तो ये बिश्मजी ये प्रभुमा पोतानों चित लगाड़िव खुब सुंदर स्तुति करिए एना पचे आगड़ कथा मा युदिश्टिर जीनु राज्यनु वर्णन करवा मा आ अर्जुन नो मन लागयों नी एटले भगवान ना दर्शन करवा माटे द्वारका गयो गणाद यूसो निकड़ी गया द्वारका मा इत्या रोकायो और धीरे धीरे समय बदलवा लागयो काल मी स्तिती बदलाई गई एक विवस्तिवाद युदिश्टिर जी भिश्म साथ भीमसें साथे ना भाई साथे बिठा चे अने कहे छे क्या काल बदलाई गयों छे लोको जूठू बोलवा लागी गया घरगर मां कलेश थाए छे भाई भाई मां पिता पुत्र मां चोरियो थवा लागी ने बहु दिवस्ते ओ अर्जुन पंड़ अजिसुती आगयो ना थ कोई उत्साह नहीं कोई एना मुख पर आनंद प्रसंत आने मुद्रा नहीं कोई तेज नहीं ते जोई ने युदिश्टिर जी बहुं गभरा है अरे भाई बदू बरोबर्तों छे ना शू थे उत्या सु कोई तो इस त्रीनी रक्षा न करी शक्यों तारू कोई अपमान कर द्वार्का मा अपड़ा भाई यो बदा आनन मा तो छे द्वार्का धिश आनन मा तो बिराजे छे या द्वार्का धिशना समाचार पूछया त्यारे अर जो नाको मा थी धड़ड़ आसू प्रवाहित थी रहा छे ने कहवाल आगयो प्रभू भाई आप जे द्वार्का ध नीशनी खबर पुछी रहा चो रुशीना श्राप ने निमित बनावी ने पोताना धाम्मा पधारी गया चो भगवानना सुधाम पधारवाना समाचार आपया ये समाचार सामरताज आ लोको ना अंदर वो बैराग्या आवियो के जेनी कृपात ही आ सत्ता मली हवे एज भूत जीना तो त्यांज प्राण ने करिए विरहनी अंतिम अवस्था मिर्प्ति विए अवस्था ने प्राप्त थाई अने हवे बद्धा भाईयो उत्तर दिशा तरफ को प्रयान करिए एक एक करी ने धीरे धीरे बधाना धड़ पड़वा लागया बधाय हीम समाधी लिधी अने हवे आगर प्रथम स्कंधना अंतिम चार अध्यायो मा परिक्षित ना शाषन नू वंड़न करवा मा विए बे अध्यायो मा राज्य स्विकार अने बे अध्यायो मा राज्य त्याग इनू वंड़न करवा मा विए बे सामर्थ लोकिक और अलोकिक सामर्थ परिक्षित राजा न एक दिवस दिवाद छे राजी विच्चरण करवा माते परिक्षित राजा राजी मा फरी रहा था एक विच्चित रत्रश्य जोलू एक बड़ अने एक बड़ अने एक पड़ उपर उपो त्रण पड़ पड़ अने एक गाय अने इक गाय अने बड़ अने एक शुद्र राजा शुद्र राजा बहु उक्रूरता थी इन्हें ताडित करी रहे होते इन्हें मारी रहे होते होना आ द्रश्य राजा है जो उन्हें हवे इना थी सहिन थे जो आई आको रूपक बतावा मागूँ छे बड़द अने गाये बड़द बेल वो धर्म का सुरूप है शास्त्रों मा बड़द ने धर्मनू सुरूप के वा मागूँ अने गाये पृत्वी छे धर्मना चार चरण छे जिम बड़द इना चार चरण बताव्या सत्य शोच दया अनेदान आ धर्मना चार चरण परन्तु जारे भगवान सुधाम पधार्या कल्यूग आवियो त्यारे धर्मना चार चरण छे ए चरण नश्ट थेगया सत्य नश्ट थेगयो शोच पवित्रता आजे घर गरमा थी नश्ट थेगयी छे नदारत छे दया भावना चुवा नथी मड़ती बस एक चरण उपर केवल कल्यूग उभू छे अने एचे केवल दान अहीं आख्या रूपक बढ़द धर्मनों ये प्रतीक छे हे अने प्रतवी ये गायए sería प्रत्वी माता गव माता दुखित क्या रह था है छे धर्म उपर हानिन झानि त्यारे आप उने पी्रा था है इक यारक बढ़द ये धर्मनों प्रती है आने बढ़त क्याँ ती प्रकट था युव थी एटले गव माता एक धर्मनी जन्नी छें धर्मनी जननी कौन? धर्म प्रगट क्याती धाये छे? यह जननी गव माता छे जिम आपड़े जोवेतु भक्ती ग्यान वेराग्या भक्ती यह माता छे ग्यान वेराग्या पुत्र छे इम धर्म एक गव माता नो पुत्र छे तरके बड़ धर्मनू प्रतीक छे तो धर्म की ज हुआ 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 क neden कि गाय अने पृत्वी माँ घना समाज गुणों निया जिये पन सहन करे छे मटिय पन सहन करे छे मत्ना कि पृत्ती पना सर्वांगति समाजने वदू आपे छे फैक संग या एक एक अंगति अक में आपनी घुण माता इतले विश्वनी माता शे विश्ववनियत आपना मल मुत्र थीपन अनेक प्रकार नी आउशदियों थाएछे अनेक प्रकार नी बिमारियों दूर थाएछे तो एक गाई ए माता छे अने इ माता इना दूद ती दही ती तो पोता ना बाड़कों नूँ पोशन करे छे परन्तु एक गोबर थी एना मुत्र थी पन एनी जे शारिरिक बिमारी हो छे ए दूर थाये छे ने एना प्रमाण आपने आ शिजी गउशाडा मा जोहिए छे अहियां आ गउशाडा ना माध्यम की अ एक एक गउशाडा पन एक रोल मॉडल एक आदरश एक गउशाडा छे भारतमा और राजकुर्ण मा घणी गउशाडा छे बहुत सेवा भावती बदा भक्तो ये सेवा करता जशे परन्तु आ गउशाडा मा हुँ जोहुच विशेश करीने के गव मुत्र एक गोबर अने एनाथी आउश दियो अलग-अलग प्रकार्णा पदार्थ हो कि अलग-अलग प्रकार्णा प्रोड़क्त मन लागे पत्चीस सी त्रीस एवा वस्तु वह यहां आ गव कवामृत जे छे इनाथी बने जा तो गाय ए माता इटला माटेज तो इने माता कहे उठाई पर इगाय अने प्रुत्वी बनने समान पण बनने दुखी क्या रह था है अप्रुत्वी ने पण आ मनुष्यों ना भार थी यहने भार न थी लागतो इना थी दुखी न थी तती पड़ आसूरी जीवो थी यह दुखी थाए जे असूरी को ने कहवाए जे असू मा रहे ए असूरी जो असू में जीए असू यानी प्राण केवल हूँ और मारू शरीर मारो परिवार जे नुझ जीवन बस आटला माज छे समित आवा असूर होती असूर ना मतलब बोला मोटा मोटा दात में सिंगडा वड़ो असूर नहीं जे केवल मैं और मेरा परिवार हुँ अने मारू हुँ अने मारू सवारे उठे ना इदो इन्ने आम दूर की भगवान ने नमस्कार करी ने पाजो काम धन्दे वेओ जैने खाओ पीओ खाओ पीओ मोज मस्ती करो विया ये जीवन बस इसी के लिए है इट ड्रिंग और बिंग मेरी आ एक जे विचारधारा ने ए विचारधारा ए बदा जीवो आसूरी छे अने ये आसूरी थी आ प्रत्वी माता आ गव माता दुखी थाये छे आजे पन एवा आसूरी जीवो केटली जग्याए आजे पन गव हत्याओ धाय रही छे आ एक सौथी मोटू कलंग छे आपणा बध्धा माटे हैं कि जयां ए गाए ने माता तरीके आपने मानिये छिए मात्रु स्वरूपा छे जे पोताना सर्वांग थी जीवो पर कृपा करे छे जे आपणा इश्ट एक क ज़्धा थाई रही छे जोई जोई ने आप प्रत्वी अपन दुखी थाई जाए छे जोई ने आपणा वधा मन पड़िवो विलाप करे छे के अने एमा पड़ क्यांक आपणी कमी छे वू तो एम मानि अजी आपणी अंदर जे जाग्रत्ता होवी जोई ये सजाग्ता हो जोई नथी गव रक्षा माटे गव पालन माटे गव संवर्धन माटे ये हम सब की कमियां है ये समझ जाना है जी पर पूर्ण जे समर्पन होई जोई गव सिवा माटे इमा क्या कचास चे वेश्ण होई ने तो केविरत एक गाय पन यहनी कई रित्यु थाई शक है आजे ग मारी रहा चे उप्योगी नथी ने दूज नथी आपती ने उप्योग नथी था तो एटले अना आवश्यक मानी ने इनुँ हनन थाई रहूं छे अवे जे दुष्टो जे गाय नी हत्याक करी रहा चे तो एतो असूर छे परन्तु तम्हें जो जो परोख शिर्ते क्यांक आ अम्रुत छे एनुँ आपणे अनादर करो आजे विचारो केटला ना घर गरमा गाय नो दूद आवे छे आपणा घरमा केवल आपणी भारतिय देसी गाय नूज दूद आवो ए सउथी मोटी गउ सेवा छे विजू कई न बनी शके तो वेश्टो वेश्यक्यो आगर राग अधि यह दे मांड वद शे तो गाय नूपन संवर्धन थो शे गाय नूपन सरक्षन का जे वस्तो नी जे प्रोड़क्ट नी दिमांड हो बजार मा एनू वधार मैनूफेक्चर खाई के नहीं और जे ने डिमांड जनो हो तो पचिय बंद पर यह आवे आ माल बंद करो गाय नी रक्षा पण थो शे गउ पालन पण थो शे आपने बधाये जागर थाउँ पड़शे वेश्ण वो काणके प्रत्यक्ष नहीं तो परोग शुरूपे आपने पणे गउ हत्यामा क्याक सवबागी बनी जहिए जिए गाय ना दूद नूँ अनाधर करीने जे ना घर मां जे कहें जे मने गाय माटे प्रेम छे आदर छे तो एना घर मां गाय नूज दूद आवू जोई आएक संकल्प अवश्य लेजो अने गउ रक्षा ना हेतू थी आप बहू मोटू तमारू योगदान थशे गउ रक्षा ना हेतू थिया बाकि आजे साधारन हरे कोई जी कार करे यी बदू थशे त्यारे तू तो कर तारा थी जे थाए छे तो आपन ने जारे गाय नो दूद नूँ आगरा थशे अने जेटली डिमांड वद शे एटले पचिनू सरक्षल थशे जे ता एक बहू मोटू अंग छे गउ सेवा नो एना माटे आप बधा जागरत था आप बिजी रिते जोवा जोई है तो कह आए कहवा है चेक सर्वे पन आविए के जेटलू उली कसाई यो मारे छे एना करता पन प्लास्टिक थाई खाई नम रहे छे ओगाय अजे आपने बदा पन एमा क्या सभागी थाई है चे गम में त्यां कच्रों फेक वो दम में त्य लोऔा तो आनी जग्या ये तो हमें आं जो यह न पची भूल अगरास देवा जेना थेली मालिय आ प्लास्टीक नी थेली मा तो ख्यार ये ग्रास लई जिन जवाय तो विष्छ समान थी जाए ज़े गणिवार लोको आप प्लास्टीक ना लिधे एक गाई नी मृत्यु थाए ज़े प्लास्टिक थी गायों वधर मरी रही छे पन आप बधाईयां बेठा छो टीवी ना सत्य ध्याना चेनल ना माध्यमती जोई रहा छे आ गउस्रेवा ने एक अंग रूप छे एक तो गाय नों दूद आपना घर घरमा आवे हिंदू आ गाय ने तो विश्वनी माता कही छे गाय केवल हिंदू नीम छे के एवू थोड़े छे हिंदू हो मुसल्मान हो सिक हो हिसाई हो हरे को इस धर्म के कारी में जुड़ना चाहिए कोई भी धर्म हिंसा को प्रोचाहान दे वो धर्म ही नहीं है जा हिंसाने स्थान हो ए धर्म कही देते होई शके कोई पण धर्म हो है इसलाम मापड़ गव हत्या ए महध अप्राध छे एमा कहवा मागो छे इसलाम धर्म मापड़ अतो घणा अज्यानी लोको ऐ धर्म माणी नुए गवी हत्या हो धाये चे परंतु इसलाम पणे कहे छे के मोटा मो मटू ए अधर्म छे कण केजिब कोई पण धर्म ही हिंसाने केवी त्य प्रोर्शा ना पीशपड़ अहिंसा परमो धर्म है अहिंस प्रकार अलग-अलग होई शके परंतु बद्धा धर्म सत्य नी वात आवे दया नी वात आवे प्रेम नी वात आवे तो आ स्टेन्ड आव लेवल येवा छे कि त्यां एक जय जाएशा का सत्य ना माध्यमति बद्धा धर्म एक छे दया ना माध्यम थी बाकी पद्धती अलग-अलग हुई शके पूजाना मार्ग अलग-अलग हुई शके परंतु जियां सत्य छे दया छे अहिंसा छे आ बद्धा नी जियां बात आवे तो बद्धा धर्म एकज स्टेंड उपर आवी जाए छे एक ही लेवल में आ जाते हैं तो अहिंसा आए परमधर्म छे कोई पण धर्म इंसाने प्रोशान आप तो ना थी पर जे लोकों करी रहा छे तो महत तो आवा शुद्र राजा एक कल्यूग जेने कहवाए परनतु आपने बदा जे जागरत प्र सच्छ भारत अन्य हूं तो ए सच्छ भारत मा गउ रक्षा पन जोई रहा चो गम्मे त्यां कच्रों फेको ये कच्रों गाय खाया गम्मे त्यां थोक वो बिचकारियों मारवा तमें आ गउशाडा माचो अईनी मर्यादा पन साचो जो विश्नों जे स्थान उपर बेठा सच्छ राखिये गम्मे त्यां थूपता में गम्मे त्यां शंका अदीनों निवारन करओ नहीं ये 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 गउशाला है ये ब्रजी भूमी है गायन उस्थान चे तो आ स्थान नी मर्यादा आपन आपने साच्छ विचे तो जेट्णू बनीशक ज़िए अ स्थान पने पने स्वच्छ राखी है आज विदेशों मां जहिने एज त्यानी बधी वस्तू आपने आकरशित करे छे त्यानी स्वच्छता त्यानी डिसिप्लिन अनुशाशन एज डिसिप्लिन जारे पोतानी उपर लावान यह वात आवे तो यह गंतू नती है दरेक विश्ण वा भागवत ना माध्यम थी आज स्वच्छ भारत जेचे हुँँँँँ आप बद्दाने आगरा करिश आम तो आप बदा जागरु थशो परंतु क्यां तो भूलती पर थतुँँँँँँँँद्ध पवश्च ले जो आपणे पोता ना हाथ ती गम्मे त कच्रों आपने नहीं फेकिए और दरेक जीव जारे आवा संकल्प लेए ले पच्छी जुओ आपनों भारत नी सुन्दरता और के वी वधी जाए जाए यह भारत हमारी मां है और हम सब उसके पुत्र है तो हमारी ज्वापदारी है अपनी मां की रक्षा करें उसको समारें यह हम सब की जिम्मेदारी है पर आधीने स्वपने हु सुखना ही ओलो आवी न करसे नहीं करशे तू तारू योगदान तो आप तो आसवच्छ भारत आज थी आप बदा संकल्प ले जो गम्मे त्याम पिचगारी मारे भी नहीं एक तो एवा विशे ने एवा व्यसनों अ बेटा बेटा होला पाचाडन तो गाड़ी नो काचाको भराई जये बोलो केवु आपनों जीवन आपने बनावे लिधू छे जे सर्वोत्तम आपनी संस्कृति जे भारत जेने कहिये छे जया शुद्धता स्वच्छता नि जया आपनी संस्कृति माँ वात करवा माँ आव भागवत ना माध्यम ते आप बधा रात उपर करीने और संकल्प आप सब जने करो ने वाला करो आम थूड़क मेनत लिए आज ती हमें गंबेत्यां प्लास्टिक धेली नहीं फेकिए गंबेत्यां थूकिशू नहीं और गंबेत्यां कच्रों नहीं नाकिए आपने बोलो शिभागवत भगवान की अध्यान राग्जुआ संकल्प ने ओ भागवत नी आगड़ा पता है संकल्प लिदो छे यह संकल्प भूद जरूरी है हमारे भारत के उद्धान के लिए हमारी संस्कृति के लिए हमारी गव माता के लिए बहु आवश्यक छे आ कथा आपन एज साउधानी जे आ बड़द धर्मनु प्रतिक जारे जारे धर्मने आनी थाए गवने दुख थाए काणके गवने धर्मनी जननी छे इना ती एक गवने दुख थाए छे केवल आ कल्युग एकज चरण अने केवल दान बाकी बड़धा धर्मना चरण नश्ट थे गया दान उपर आजना समयमा धर्म टके लो छे आजना समयमा एवा दाता हो छे जो आटलो मुटो कारिक्रम थही रहो छे आजी हजारों लोकों कफा सामड़ी रहा चेने, हजारों लोकों माट यह उन्य न मड़ी रहा चे अने आ तो एमनम थाए निने जारे दाताओ जोड़ाए सेवा भावी पोतानू ए समर्पन करे दान एकले कईूने कल्यूग में एक दान छे केवल टकेलू छे दाताओ एवा छे जे टकेला छे मुहूँ ए बद्धा दाताओ जे जे आ कारे क्रम मां पोतानू सुलक्ष्मी नो विन्योग करे ओ छे आ आचार्य मन्च दी खुब प्रसंताए बधा माटे व्यक्त करू छे अने एक आचार्य तरीके खुब एमने आश्चिर्वाद आपो छे प्रभु खुब आपने सामर्थ आपे आवा ब्रहद कारे मां गउ सेवा मां धर्मना कारे मां आप पोतानू धन्नो विन्योग करावता रहो जे जे पन आ कथाना मनोर्थी बन्या छे अमीत भाई छे अने आजे विशेश करीन रमेश भै यही आव्या छे धडूप एक वगत एमना माटे जोरदार तालियो थी अभिवादन एमनो परिवार मंजु बेन आजे यह उपस्तित छे कि जा दानमी वाद करिये दातानी वाद करिये तो सव थी मोखर आगड़ जे होए यह आपड़ा रमेश भाई छे जारे पड़ दानमी वाद उपड़ सबसे आगे एक मोटा ए भामाशा अने खुब सात्विक भावती दान एक करे शे न कोई एवो अभिमान राकीने अने बद्धी जग्या एमनो विन्योग होए जे छे हमना थोड़ा टाइम पेला हमारा सूरत माँ पाटो सव हतो अने त्यारे हमें एमने आज्या करे जी आप्या चे थई जशे त्यारे एमना मात्यम तीपण सुंदर सद्यध्या चैनल मा प्रसारण थईउ हजारोव वेश्णोवे लाब लिदो त्यां पण ये उपस्तित थे आताने आ जे श्रीजी गौशाडा अने आ जे कथानू आयोजन थे रहे उचे एमा पण शी रमेश भाई धड़ोक गोंडल थी एमनों खुब विशेश आमा ये योगदान छे याना मुख्य मनोरती पण छे तो खुब रमेश भाई माटे तो ज कर सेवार्थियों बधा त्यां गया नेमने कई हूं पूरो आमा समर्पितु छू जे पण तशे हूं आमा सेवा करीश तो खुब शी रमेश भाई धड़ोक तालियों थी एमनों एक वोगद परिति अभिवादन करीने अने खुब ढाकोर्जी आपने स्वस्त राखे प्रस पासी गोर्दनेश जी ना शिमुके असकलित वागधारामा शिमत भागवद नो शौन पनापने करी रहाची त्यारे महा भाग जीवों छिये आपना विशेस अग्रहती आजे करूना करी पुझिपाद असो शुती राजा बेटी जी सा परिवार पदाराची अपना सासु आप सवने मंचस्त पधारी भागवजी ने महारानी जी कि शिवल्लभाद इशेकी विशेश करणों अफल तुरूप सजातिय परिकर अने पुझेपाद असो शुती राजा बेटी जी द्वागमन भाव सात्य भागवजी ना अर्चन सुरूपे पूजन सुरूपे माल्यार पण थवाजेरूशे बोलो शिभागवत भगवान की शिगिरी राज धरन की स्याम सुन्दर शियमने महारानी जी की एजी ते पुझे आचारे सुरूपने पण पुझे शिना श्री अस्ते माल्यार पण बोलो शिवल्लभाद इश्या की शी गोवर्द देश जी प्यारे की खोब खोब देंडवत वन्दा बधास फरुपोनी आज ना अज सत्संग सबामा पधारी आपे आज सत्संग सत्र ने दिवेता प्रदान करीशे संपुर्ण समीतियने शिजी गुशाला प्रिकर अपना प्रती आभार अहुभाव प्रगट करीशे एजी ते जेमनी दस-दस मुख पुजशिये हमना सराना करी संप्रदैना प्रत्येक भगवत कार्यमा जी हमेशा अगिरिसर होई सवर्वाश बेव एकई सत्संग सत्र के आयोजन धार्मिक न होई जेमा आदन येसी रमेश भाई धड़ुक परिवारनों योगदान विन्योग न होई एवा रमेश भाई धड़ुक आजे गोंडलती विशेश पदारा चेत कारे उमने पन ना सिग्मती जी से इतनी वे दन करिश कमंचस पदारी अने भागवाजी ने माले अरपन, पुझेशी ने माले अरपन कर से यमनी साथे संगती मावेला रसिख भाई राजपरा अमरा प्रफूल भाई राजपरा ने पन्निविदन करिश रसिख भाई प्रफूल भाई राजपरा बनने पन आउसे दाया भाई डेलावडा प्रमणा स्वजन वडिल तरीके अमरी वच्चे उपसिचे राजकोट ना वेश्ट वग्रणी अने नागरिक बैंकना पूर्वचेर में देवा डाया भाई डेलावडा ने पनि विदन करिश मोलेश भाई उकाणी पन उपस्तिचे मोलेश भाई ने पनिविदन करिश जड़ती मंत्य स्पधारी अने आचारे स्वरूपनी वंदना मल्यार पन द्वारा करशे जड़ती मोलेश भाई उकाणी बान लिपस्तिचे मोलेश भाई उकाणी आधनी अससंग सबामा ससंग स्वर्ण करवा माटे पद्वारा चे तक आपनो स्वागत अभिवा दिन करता पुझे शी ने मल्यार पन करवाने वे दिन करिश बद्दाज महनुभाव विशिशो जाजे पोतानी भावबिवेक्तिया पामाटे आप ससंग सत्रमा पद्वारा चे तके सवना प्रति आभार अभाव प्रगेट करता आपना आग मनने वलाविये चिये गोंडलती आज ससंग सत्रना मुख्य मनोर्थियेवा रमेश भाई दडुक परिवार अमारा स्वजन समा रसिक भाई अने प्रफूर भाई राजपरा परिवार अमारा राजकोट बानलेवना मौलेश भाई उकाणी परिवार अने अमारा स्वजन वडिल समा अधरनिस्टी डायभाई डेला वाड़ा आ सव स्वजनों शी भागवाजी प्रत्य पुतानी शद्धा अभिवक्ती आचारे स्वरुपनी वंदना करी रहा छे हम आपना सव प्रति आभार अभाव प्रगेट करिये शिये शिवल्लभा दीश की श्याम सुंदर शियमने महरानी जी की डिवे ससंग असकली ते धारा स्वरुपे आप शिवन्ना शिमुखे प्रभाई थैरों चे वरश्टी थैरे चे अने आपने सव आपना करणों ने दिविता प्राप्त कराविर्याची पुजिशी आप सवे विशेश समयापी आजना अससंग सत्रमा अपनी भाव अभिवक्ति आपी छे तके हम आप सवना अभारी शिये विशेश्ट पुजपाद असो शूती राजा बेटी जी सपरिकर सपरिवार पधार आए तके अपना प्रतिपण में आभार अभाव प्रकेट करिये शिये महनुभाव विशेश्ट पुजपाद आजे सत्संग सत्रमा उपस्तिचे सवने आरती सत्र सुधी उपस्तित्रिवा निवदन करिश अपसाओन साथे मली अपने शीमत भागवजीने आरती कथा विराम उपरांथ करिये ओ कि अध्यान तर्मा इमना मनुभाव गउसे वाविशे मापसे आजना सत्रमा सविश सविशे शुपे अमारा विपिन भाई अने हद्वानी परिवार गोपाल नमकिन परिवार पड़ पड़ारो छे आप सवने पन निवेदन करिश के आरती परियंत आप अमारी साथे रेशो अमारा विपिन भाई हद्वानी नो परिवार गोपाल नमकिन परिवार आज यागो छे तो एमने उन निवेदन करिश के आप सव भागवजी ना आर्ति सहीत पधार्वा जेपन स्वजनों सविश्य सुपए मारा निमंतरन थी आज पधाराचे सवने निवेदन कि आपने सव साथे मली शीमत भागवजी ने आर्ति करी आओ अमारा शीजी गौशाणाना मेनेजिंग ट्रस्टी अजे गौवमूतर ची किसक एवा शी प्रवजास भाई तर्ना ना गौशेवा समन मा मनभाव शवन करिये शी प्रवजास भाई तर्ना पुज्यपार गो स्वामी श्री डर्शन कुमार जी महळववजे स्री नी पावन निस्त्रामा आप सव वैष्णव जनोवती पुज्यस्निना स्री चर्णुमा मरा वंदन साथे वंदे गव मातरम बोलो गव मात की बोलो गव मात की बोलो गव मात की आजे सत्संग नान यग्नना तुतिय दिव से पुज्यस्रिना स्री मुखे गव माइतम साथे स्रीमत भागवत सप्ता नुझे रस्पान करवा पदरेला सर्व वैष्णव जनोव के जे खरेकर गाई माता ने पन प्रिये छे ने भगवान श्री क्रस्टन ने पन प्रिये छे ए सर्वने मारा रदैपुर्व भाव बंदना करू छू जियां गाई वसे छे तियां सर्वत इर्थोनोव वास छे सास्त्रोई किदू छे के जियां गाई माता निवास करे छे तियां कोई प्रकार नोव वास्तु दोस आउतोर न थे तियां कोई दोस्टनू निवाराट करवानू जरूर न थी पड़ती एतला माटे के तियां समस्त देवी देउताओनो वास कुद्रती रिते थाई जे स्री जी गौसाडा छेला 21 वर्ष्थी गायोनू